स्कूल में पढ़ने के लिए बच्चों को किताबें और यूनिफॉर्म की ज़रूरत होती है, पर क्या होगा जब ये सामान स्कूल के प्राइवेट प्लेयर्स द्वारा महंगा बेचा जाए? आप देख रहे हैं JK News Today और मैं हिमानी कंधारी।
और मैं आपके साथ हुमैरा रैना।
एजुकेशन एक ऐसा नोबल कॉज है जिससे एक इंडिविजुअल का फ्यूचर बन जाता है। वहीं पे इन प्राइवेट प्लेयर्स ने इस नोबल कॉज को मनी मेकिंग बिजनेस बना लिया है।
जहां गवर्नमेंट न्यू एजुकेशन पॉलिसी की बात करती है, स्टूडेंट की सुख सुविधा की बात करती है, वहीं जो ये प्राइवेट बड़े से लेके छोटे स्कूल हैं वो अपनी मनमानी करते हुए डिफरेंट फॉर्म्स में पेरेंट्स से पैसे कमाने के लिए एडमिशन फ़ी, एनुअल चार्जेस और ट्यूशन फ़ी लेते हैं। देखा जाए तो ये तीनों एक ही चीज़ है, पर पैसा कमाने के लिए इनके अलग-अलग नाम रख दिए गए हैं।
हमें काफ़ी पेरेंट्स की तरफ से कंप्लेंट्स आ रही हैं जिसमें वो न्यू एकेडमिक सेशन में high admission fees, over price books, uniform को लेके परेशान हैं। गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर निकालते हुए कहा था कि किसी भी तरह का एनुअल चार्जेस नहीं लिए जाएंगे और एक फ़ी फिक्सेशन कमेटी बनाई जाएगी जिससे कि एक चेक रखा जा सके private schools पर कि जो अपनी मर्ज़ी से हाई एडमिशन फ़ीस चार्ज कर रहे हैं। और कहा था कि अब से सब क्लासेस के बच्चों के लिए जेके बोस की बुक्स होंगी और कोई भी स्कूल किसी भी प्राइवेट पब्लिशर की बुक्स अननेसेसरली स्टूडेंट्स पर इम्पोज नहीं करेगा। हाल ही में जब बुक्स की शॉर्टेज सामने आई और बुक शॉप्स ने अपनी मनमानी करते हुए ओवर प्राइस बुक्स सेल की, तब एडिशनल डीसी ने बुक्स नेक्सस का पर्दाफाश किया, जिसमें उन्होंने कई जगहों पर रेड डाली, जिसकी स्टोरी हमने आपको 10 अप्रैल को बहु प्लाजा के एक बुक शॉप से live दिखाई थी कि कैसे ओवर प्राइसिंग की वजह से शॉप गवर्नमेंट द्वारा सीज कर दी गई।
बच्चों की परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए हम आपके सामने ये स्पेशल रिपोर्ट लेके आए हैं, जिसमें हम प्राइवेट स्कूल्स के द्वारा पेरेंट्स को दी गई हर असुविधा की बात करेंगे। जहां प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कुछ सालों पहले बच्चों से बातचीत की थी, जिसमें बच्चों ने अपनी प्रॉब्लम्स उनसे शेयर करी और उन्होंने कहा हमारे वेट से ज़्यादा हमारे स्कूल बैग्स का वेट होता है, जिसमें हमें काफ़ी हेल्थ इश्यूज भी होती हैं और हमसे कैरी भी नहीं किया जाता।
कई स्कूल्स में तो बैग भी खरीदने के लिए स्टूडेंट्स को फोर्स किया जाता है, जिसमें स्कूल अपनी सेल्फ पब्लिसिटी करवाता है और ऐसे बैग्स में उनका लोगो जितना अच्छा विजिबल हो उतना उनको फ़ायदा होता है। जब यूनिफॉर्म की बात करते हैं, Jammu में स्कूल की वर्दियों को बेचने का भी एक बहुत बड़ा नेक्सस चल रहा है, जिसमें private schools के जो स्टूडेंट्स हैं उनको फोर्स किया जाता है कि उनके बताए गए यूनिफॉर्म शॉप से या फिर स्कूल से ही यूनिफॉर्म लीजिए और उसका भी कोई फिक्स प्राइस नहीं है। और अगर साइज़ है तो अगर साइज़ उस बच्चे का नहीं मिलता है तो उससे एक साइज़ बड़ा उस पर थोप दिया जाता है कि अब ये आप यूनिफॉर्म लेके जाइए। और वहीं पे जब हम बात करते हैं कि एक रेगुलर फिक्स इंटरवल रखा गया है स्कूल्स के द्वारा, जिसमें कि वो अपनी जो यूनिफॉर्म है हर 2 से 3 साल में चेंज करते हैं। ये भी एक पैसा कमाने का ज़रिया बन गया हुआ है।
बुक्स की अगर बात की जाए, स्कूल्स द्वारा सेट्स बनाए जाते हैं जिसमें बुक्स तो होती हैं, उसके अलावा ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें कलर्स, कलरिंग बुक, काफ़ी ज़्यादा तादाद में नोटबुक्स होती हैं जो बच्चे अगर ना भी लेना चाहें उनको ज़बरदस्ती वो सेट में लेने पड़ते हैं। और ये जो सेट्स हैं वो पाँच से दस हज़ार तक होते हैं। कई स्कूल में तो सेमेस्टर सिस्टम रख दिए गए हैं जिसमें स्टूडेंट को डबल बुक्स यानी सेमेस्टर एक और सेमेस्टर दो की बुक्स अलग से लेनी पड़ती हैं। ये देखिए, ये बुक सेमेस्टर वन की है और ये सेमेस्टर टू की भी हमारे पास बुक है, पर पेरेंट्स का मानना है ये बुक दोनों कंबाइन करके भी बुक्स दी जा सकती हैं।
Jammu और Jammu के आउटस्कर्ट्स के स्कूल की काफ़ी कंप्लेंट हमारे पास आ रही हैं, जिसमें नगरोटा, सैनिक कॉलोनी, सिटी जैसी जगहों में जो स्कूल हैं वो बहुत हाई एडमिशन फ़ीस लेते हैं और अपनी मनमानी से बुक्स और यूनिफॉर्म देते हैं। एजुकेशन जहां इतनी महत्वपूर्ण है हमारे देश के लिए, वहां एजुकेशन के साथ ये खिलवाड़ करते हुए बिजनेस किया जा रहा है। ऐसी और अपडेट्स देखने के लिए देखते रहिए JK news today. Video journalist काका राम के साथ मैं हिमानी कंधारी।
और मैं हुमैरा रैना।